जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए जूनियर हाई स्कूल सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा के लिए प्रैक्टिस सेट छः। हिंदी भाषा का ये प्रैक्टिस सेट है, ये छठवां प्रैक्टिस सेट है। इसके पहले पांच अपलोड हो चुके हैं, तो वह भी आप देखना न भूलें। प्ले प्ले लिस्ट बनी है तो वहां से आप देख सकते हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण ये अपनी क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुँचे। और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और आज का अपना यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि मिट्टी की बारात किसकी रचना है, आंसर बनता है तो आप कमेंट में जरूर बताते जाएं। नरेंद्र शर्मा से, से मंगल सिंह सुमन या रघुवीर सहाय या रामधारी सिंह दिनकर। मिट्टी की बारात किसकी रचना है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है शिवमंगल सिंह सुमन, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। 2019 का व्यास सम्मान किसे प्रदान किया गया? तो 2019 का जो व्यास सम्मान दिया गया था ये किसको दिया गया था, ये आपके लिए यहाँ पर बताना है। क्वेश्चन नंबर दो का आपका जो राइट आंसर है वह क्या है आपका यहाँ पर सही आंसर? तो नासरा शर्मा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तीन यहाँ पर पूछा, हिंदी में प्रथम सरस्वती सम्मान किसे प्रदान किया गया था? तो हिंदी में प्रथम सरस्वती सम्मान हरिवंश राय बच्चन, गोविंद मिश्र, रामविलास शर्मा या पद्मा सचदेवा। तो किसको प्रदान किया गया था? तो तीन का राइट आंसर है हरिवंश राय बच्चन, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर चार आपसे यहाँ पर पूछा है, क्या पूछा है कि भा, भारतीय साहित्य का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार किसे माना जाता है? तो भारत भारती को माना जाता है या व्यास या ज्ञानपीठ या सरस्वती। तो ये आपके चार विकल्प हैं। क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर बताना है, भारतीय साहित्य का सबसे बड़ा साहित्यिक पुरस्कार किसे माना जाता है? तो चार का राइट आंसर है ज्ञानपीठ, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पांच आपसे यहाँ पर पूछा है, क्या पूछा है? बतूता का जूता तथा लाख की नाक मह महंगू की टाई किसकी जे कृति है आपके लिए बताना है। तो एक कृति किसकी है? सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, आलोक धनवा या रघुवीर सहाय या जगदीश गुप्त। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना, यानी कि विकल्प नंबर एक आपका राइट आंसर है। कवि और उनकी रचना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है? तो सही नहीं है पूछा है आपसे। शिवराज भूषण भूषण, शब्दा शब्द रसायन देव या परिमल, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और उद्धव शतक भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो कौन सा वह जोड़ा है जो सही नहीं है? तो छह का राइट आंसर है उद्धव शतक भारतेंदु हरिश्चंद्र, ये आपका सही नहीं है।
क्वेश्चन नंबर सात आपसे यहाँ पर पूछा है, निम्नलिखित कवियों में से गांधी जी ने किस कवि को राष्ट्र कवि का सम्मान दिया है? महादेवी वर्मा, जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त या सुमित्रा नंदन पंत। राष्ट्र कवि का जो सम्मान दिया है महात्मा गांधी जी ने किस कवि को दिया है? तो क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर है मैथिली शरण गुप्त, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा है, व्यास पुरस्कार से सम्मानित उपन्यास ना भूतो न भविष्यति किस लेखक की रचना है? नरेंद्र कोहली या रामदास मिश्र, कुंवर नारायण, नरेश मेहता। देखिए व्यास सम्मान से सम्मानित ये उपन्यास है और इसके जो लेखक हैं वह नरेंद्र कोहली हैं। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे यहाँ पर क्या पूछा है? तो क्वेश्चन नंबर नौ पूछा है, यहाँ पर देख लेते हैं कि किस कवि को कवियों का कवि कहा जाता है? धर्मवीर भारती, रघुवीर सहाय, शमशेर बहादुर सिंह या सर्वेश्वर दयाल सक्सेना। क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर है शमशेर बहादुर सिंह। शमशेर बहादुर सिंह को कवियों का कवि कहा जाता है, तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस आपसे यहाँ पर पूछा है, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरों तक भलीभांति प्रकट कर सकता है। ये कथन किसका है? ये कथन बताना है महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल, कामता प्रसाद गुरु या किशोरीलाल वाजपेयी। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर है ये कामता प्रसाद गुरु का ये क्या है? कथन है, यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, हिंदी की आदि जननी कौन है? पाली है, अपभ्रंश है, संस्कृत है या प्राकृत है? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का राइट आंसर हिंदी की आदि जननी कौन है? तो ग्यारह का राइट आंसर है आपका संस्कृत। विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर है। इनमें से क्या कविता के पदों में सक्रियता और प्रभावशीलता लाता है? तो कौन लाता है? छंद, काव्य गुण, अलंकार या रस? तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर बताइए, इनमें से क्या कविता के पदों में सक्रियता और प्रभावशीलता लाता है? तो बारह का राइट आंसर है काव्य गुण। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। धर्मयुग पत्रिका के सरस यशस्वी संपादक थे, तो धर्मयुग पत्रिका के जो संपादक थे वह कौन थे, ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर तेरह में राइट आंसर क्या होगा? तो तेरह का राइट आंसर है इस पत्रिका के जो संपादक थे धर्मवीर भारती थे। विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। हिंदी के प्रथम गद्यकार कौन? बालकृष्ण भट्ट हैं, लल्लू लाल या भारतेंदु हरिश्चंद्र, राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद। तो क्वेश्चन नंबर चौदह का सही आंसर बताना है, तो चौदह का राइट आंसर है हिंदी के प्रथम गद्यकार लल्लू लाल। विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आधुनिक हिंदी साहित्य की पहली आत्मकथा के लेखक कौन माने जाते हैं? श्याम सुंदर दास, हरिवंश राय बच्चन, देवेंद्र सत्यार्थी या जयशंकर प्रसाद। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर बताना है, तो श्याम सुंदर दास, बाबू श्याम सुंदर दास, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। निम्नलिखित में किशोरीलाल गोस्वामी रचित कहानी कौन सी है? प्लेग की चुड़ैल, इंदुमती, पंडित और पंडितानी, ग्यारह वर्ष का समय। तो किशोरी लाल गोस्वामी जी की जो रचित कहानी है वह कौन सी है? तो सोलह का राइट आंसर है इंदुमती। इंदुमती यानी कि विकल्प नंबर सी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का कौन सा नाटक बंगला भाषा से अनुदित है? नई चाल में ढली, विद्या सुंदर या कवि वचन सुधा या चंद्रावली। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का राइट आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी विद्या सुंदर। विद्या सुंदर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर अठारह देख लेते हैं, क्या पूछा, हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास किसे माना जाता है? नूतन ब्रह्मचारी को, त्यागपत्र को, तितली को या परीक्षा गुरु को? तो क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर है कि हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास जो माना जाता है वह किसे माना जाता है? तो परीक्षा गुरु को माना जाता है। तो विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पूछा, हिंदी साहित्य का सबसे प्रसिद्ध उपन्यासकार किसको माना जाता है? हिंदी साहित्य का सबसे प्रसिद्ध उपन्यासकार किसको माना जाता है? महादेव वर्मा, मुंशी प्रेमचंद, रामधारी सिंह दिनकर, सुभद्रा कुमारी चौहान। तो उन्नीस का राइट आंसर है आपका मुंशी प्रेमचंद, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। झूठा सच के लेखक कौन है? यशपाल हैं, विष्णु प्रभाकर, कबीर या मैथिली शरण गुप्त। तो बीस का राइट आंसर है कि झूठा सच के जो लेखक हैं वह यशपाल हैं। कौन है? यशपाल आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, हरी घास पर क्षण भर किस कवि का काव्य संग्रह है? एक काव्य संग्रह है तो किस कवि का है? हरी घास पर क्षण भर, अज्ञेय, रामविलास शर्मा, मुक्तिबोध या भारत भूषण अग्रवाल। तो इक्कीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर है, अज्ञेय बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर बाईस पूछा है, मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल के किस युग से है? छायावादी युग से, छायावादोत्तर युग से, शुक्ल युग से या द्विवेदी युग से? तो क्वेश्चन नंबर बाईस का सही आंसर बताइए। यहाँ पर मैथिली शरण गुप्त का संबंध आधुनिक काल के किस युग से है? बाईस का राइट आंसर है आपका द्विवेदी युग। क्वेश्चन नंबर तेईस है, रीतिकाल का अन्य नाम है तो क्या है? स्वर्ण काल है, श्रृंगार काल है, उद्भव काल है या संक्रांति काल है? तो रीतिकाल का अन्य नाम पूछा है तो तेईस का सही आंसर होगा आपका श्रृंगार काल, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका चौबीस क्या है? जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। उपरोक्त दोहे में अंधियारा और दीपक किसके प्रतीक हैं? अंधेरे व प्रकाश के, अज्ञान और ज्ञान के, बुरे और अच्छे के, प्रभु और प्राप्ति के। तो इसमें अंधा अंधियारा और दीपक ये जो प्रतीक हैं वह किसके हैं? तो ज्ञान और अज्ञान की। तो विकल्प नंबर आपका सी राइट आंसर है। या लुक, या लकुटी अरु कामरिया पर राज तुहु पुर को तजडारू किसकी पंक्ति है? सूरदास, रसखान, नंददास या मीराबाई। बताइए ये पंक्ति किसकी है? पच्चीस का सही आंसर बताना है।
तो आपका यहाँ पर सही आंसर है ये जो पंक्ति है ये रसखान की है। किसकी है? रसखान। क्वेश्चन नंबर 26 आपसे यहाँ पर पूछा, हिंदी का कौन सा, हिंदी का कौन सा प्रेमाख्यान कवि एक नेत्र से विहीन था? एक नेत्र से विहीन था ईश्वरदास, कुतुबन, शेख नबी या जायसी। तो वह कौन से कवि हैं? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 26 है और राइट आंसर है जायसी, यानी कि विकल्प number D right answer. Question number 27 है, निम्नलिखित में से कौन ज्ञानश्री शाखा की कवि हैं? रहीमदास, कबीरदास, मलिक मोहम्मद जायसी या तुलसीदास। क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर बताना है। तो 27 का आपका जो सही आंसर है ज्ञानश्री शाखा के कवि हैं पूछा है, तो 27 का सी राइट आंसर है कबीरदास। क्वेश्चन नंबर 28 क्या पूछा गया है? कबीर ने समान सुधार के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया? तो किसका उपदेश नहीं दिया पूछा है आपसे यहाँ पर, तो किसका नहीं दिया समान सुधार के अंतर्गत किसका उपदेश नहीं दिया है कबीर जी ने? 28 का सी राइट आंसर है स्त्री पुरुष की समानता, विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। उनतीसवां क्वेश्चन पूछा है, निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप का कवि है? मीराबाई, रसखान, सूरदास या विद्यापति। उनतीस का सही आंसर बताना है, तो उनतीस का सही आंसर होगा ये जो अष्टछाप का कवि है सूरदास आपका सही आंसर होगा, तो उनतीस का बी राइट आंसर। कबीर दास की भाषा कौन सी थी? ब्रज, कन्नौजी, खड़ी बोली या सधुक्कड़ी। तो आपका तीस का राइट आंसर है जो तीस का, सभी के लिए पता है कि कबीरदास की जो भाषा थी सधुक्कड़ी, आपका यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। बारह पक्षी बोली ही बहुभाखा और करही हुलास देखिए शाखा, प्रयुक्त पंक्तियों की रचयिता कौन है? कबीर हैं, घनानंद हैं, जायसी या कुतुबन। इन पंक्तियों की रचयिता बताना है, इस पंक्ति के जो रचयिता हैं वह कौन है? तो इकतीस का सही आंसर है जायसी। क्वेश्चन नंबर बत्तीस पूछा है, सूरदास को किस रस का सम्राट कहा जाता है? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। सूरदास को किस रस का सम्राट कहा जाता है? तो बत्तीस का सही आंसर होगा, क्या होगा राइट आंसर? वात्सल्य रस। वात्सल्य रस आपका यहाँ पर सही आंसर है। आदिकाल की रचना है अखरावट, दीपशिखा, छत्रसाल दशक या खुमान रासु। तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस आपसे पूछा है कि आदिकाल की रचना कौन सी है? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर खुमान रासु राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा है, हिंदी शब्द सागर का प्रकाशन किस संस्था ने किया था? तो हिंदी साहित्य सम्मेलन ने, इंडियन प्रेस या नागरिक प्रचारणी सभा या राष्ट्रभाषा परिषद। तो चौंतीस का सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि नागरिक प्रचारणी सभा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस क्या पूछा है, किस साहित्य इतिहास के लेखन ने का लेखक ने काल विभाजन में कवियों के नाम का सर्वाधिक उपयोग किया है? तो पैंतीसवां क्वेश्चन है कि किस साहित्य इतिहास के लेखक ने काल विभाजन में कवियों के नाम का सर्वाधिक उपयोग किया है? तो जो सर्वाधिक उपयोग किया है वह क्या है, किसने? मिश्र बंधु। तो विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर होगा। इनमें से वह कौन सी रचना है जिसे मूलतः हिंदी शब्द सागर की भूमिका के रूप में लिखा गया था, किंतु बाद में उसे स्वतंत्र ग्रंथ बना दिया गया? तो आपके यहाँ पर जो छत्तीस का सही आंसर होगा वह क्या है?
तो छत्तीस का सही आंसर है आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी, रामचंद्र शुक्ल कृत हिंदी साहित्य का इतिहास, ये जो है आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर सैंतीस पूछा गया है, इस्तवार दाला लित्वर इंदोई हिंदुस्तानी नामक हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ के लेखक का नाम बताना है। सभी के लिए पता होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, और इसके जो लेखक हैं वह कौन है? तो सैंतीस का राइट आंसर गारसा दातासी, विकल्प नंबर एक। पंडित बनारसी दास द्वारा लिखित हिंदी की पहली आत्मकथा का नाम बताना है। तो अर्धकथा, चांद सूरज के बीरन, मेरा जीवन प्रवाह या मेरी आत्मकहानी। तो अड़तीस का सही आंसर है विकल्प नंबर एक, अर्धकथा आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर उनतालीस पूछा है, निम्नलिखित में से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? अशोक के फूल, कुटज विचार प्रवाह या वृत्त विचार। नहीं पूछा है कौन सा निबंध यहाँ पर हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है, तो उनतालीस का सही आंसर विकल्प नंबर डी, वृत्त विचार आपका सही आंसर होगा। बोली का क्षेत्र जब थोड़ा विकसित हो जाता है और उसमें साहित्य की रचना होने पर वह क्या बन जाती है? ये ब्रज भाषा बन जाती है, लिपि, उपभाषा या क्षेत्रीय भाषा। तो ये क्या बन जाती है, ये आपसे पूछा है चालीस में, तो चालीस का सही आंसर है ये बन जाती है उपभाषा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस पूछा है कि सिंधी भाषा का संबंध किससे है? पैशाची से, मगही से, ब्राचड़ से या शौरसेनी थी। तो क्वेश्चन नंबर इकतालीस का आंसर होगा सिंधी भाषा का संबंध किससे है? तो इकतालीस का आपका ब्राचड़ राइट आंसर है। बयालीस है क्वेश्चन नंबर बयालीस, हिंदी भाषा राज्य के अंतर्गत कौन सा राज्य नहीं है? उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार या महाराष्ट्र। तो सभी के लिए पता है क्या होगा राइट आंसर बयालीस का, महाराष्ट्र आपका सही आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तैतालीस यहाँ पर पूछा गया है, तैतालीसवां क्वेश्चन क्या पूछा है? तो भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है, शब्द है, ध्वनि है, पद है या वाक्य है। ये क्वेश्चन आपका महत्वपूर्ण है। क्वेश्चन नंबर तैतालीस की भाषा की सार्थक लघुत्तम इकाई है, तो तैतालीस का सही आंसर है शब्द। क्या है? शब्द आपका राइट आंसर। कार्यालयी हिंदी की भाषा कैसी होनी चाहिए? तो अभि अभिधात्मक होनी चाहिए, व्यंजनात्मक होनी चाहिए, लक्षणा से युक्त या अभिधा लक्षणा मिश्रित। तो ये जो यहाँ पर चवालीस का सही आंसर है वह अभिधात्मक होनी चाहिए, अभिधात्मक, तो विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भाषा है, भाषा क्या है ये आपके लिए बताना है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस में भाषा है तो आपका सही आंसर है यहाँ पर पैंतालीस का विकल्प नंबर एक अर्जित संपत्ति। भाषा क्या है? अर्जित संपत्ति, विकल्प नंबर एक राइट आंसर। निम्नलिखित में से कौन सा वर्ण द्विगुण व्यंजन के अंतर्गत आता है? कौन सा वह वर्ण है जो द्विगुण व्यंजन के अंतर्गत आता है? तो छियालीस का सही आंसर है आपका क्या होगा राइट आंसर?
तो ढा आपका यहाँ पर जो दिया गया है विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पंवारी इनमें से किस बोली से संबंधित है? ब्रज, बुंदेली, खड़ी बोली, अवधी। तो आपका सैंतालीस का सही आंसर है, ये जो संबंधित है किससे है? बुंदेली से। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर। रामचरितमानस कितने कांडों की रचना है? छः, नौ, सात या आठ है। तो आपका यहाँ पर राइट आंसर है अड़तालीस का यहाँ पर राइट आंसर है। रामचरितमानस कितने कांडों की रचना है? तो अड़तालीस का आपका यहाँ पर सात राइट आंसर है, यानी कि विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। एकांकी में अन्विति अवस्था संकलन त्रय के अंतर्गत काल स्थान के साथ किसके निर्वाह की गणना की जाती है? तो किसके निर्वाह की गणना की जाती है? पात्र, प्रकरी, कार्य या पताका। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है उनचास का विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि कार्य आपका यहाँ पर राइट आंसर है। उनचास का बी राइट आंसर है। पचासवां क्वेश्चन है, जयशंकर प्रसाद कृत उर्वशी किस विधा की रचना है? गीति काव्य, नाटक, प्रगीत या चंपू काव्य। तो पचास का सही आंसर है क्या है राइट आंसर? पचास का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है, चंपू काव्य। क्वेश्चन नंबर इक्यावन पूछा है, अपभ्रंश का मुख्य छंद कौन सा है? दोहा, कुंडलियां, बरवैया या सवैया। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन का आंसर बताइए। यहाँ पर अपभ्रंश का मुख्य छंद है तो इक्यावन का राइट आंसर है विकल्प नंबर एक, यानी कि दोहा आपका यहाँ पर सही आंसर है। आगरा का बोली क्षेत्र, आगरा का बोली क्षेत्र है अवधि, ब्रज, खड़ी बोली, छत्तीसगढ़ी। तो आपका यहाँ पर बावन का जो सही आंसर है वह क्या है? तो बावन का आपका राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि ब्रज आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, परमात्मा प्रकाश के रचनाकार कौन है? राम सिंह है, हेमचंद्र, योगेंद्र है, मेरुतुंग है। तो तिरपन का आपका जो राइट आंसर है, तिरपन का राइट आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है, योगेंद्र आपका राइट आंसर होगा। सजन सकार जाएंगे नैन मरेंगे रोए उक्ति है अमीर खुसरो, दादू दयाल, कबीर या रहीम। ये उक्ति किसकी है? तो चौवन का आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर राइट आंसर चौवन का विकल्प नंबर एक अमीर खुसरो। अमीर खुसरो आपका यहाँ पर सही आंसर है, बहुत बढ़िया, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। इनमें से जो अनुप्रास अलंकार का लक्षण ना हो उसे छांटिए। तो यहाँ पर अनुप्रास जो अनुप्रास अलंकार है उसका लक्षण नहीं है, यहाँ पर कौन सा नहीं है? तो पचपनवा क्वेश्चन है, तो बताइए यहाँ पर छांटना है तो कौन सा होगा राइट आंसर? तो पचपन का आपका पंक्ति की संपूर्णता संपूर्णतया आवृत्ति, ये जो है आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर छप्पन है, वर्णों की एक से अधिक बार आवृत्ति किस अलंकार में होती है? उपमा अलंकार, अनुप्रास अलंकार, रूपक अलंकार या श्लेष अलंकार। तो क्वेश्चन नंबर छप्पन का सही आंसर बताना है, तो छप्पन का राइट आंसर है अनुप्रास अलंकार, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, श्रोता के लिए किस सर्वनाम का उपयोग किया जाता है? तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम या उपरोक्त सभी गलत हैं। तो क्वेश्चन नंबर संतावन का आपका जो सही आंसर है वह आपका यहाँ पर मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है।
बालक इस पुस्तकालय में पढ़ रहा है, वाक्य में खालिस्तान क्रिया है, संयुक्त अकर्मक सहायक सकर्मक। तो अंठावन का आंसर बताना है इसमें कौन सी क्रिया है। तो अंठावन का आपका जो सही आंसर है सकर्मक क्रिया है। कौन सी क्रिया है? सकर्मक क्रिया आपका राइट आंसर है। इनमें से शुद्ध वर्तनी का चयन करना है। शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर उनसठ में बता दीजिए शुद्ध वर्तनी आपका जो यहाँ पर होगा वह कौन सा है। तो उनसठ का सही आंसर है आपका यहाँ पर अनधिकृत, यानी कि विकल्प नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। इनमें से गलत, गलत वर्तनी का शब्द कौन सा है? तो गलत वर्तनी का शब्द बताना है तो साठ का राइट आंसर होगा। क्या होगा राइट आंसर आपका यहाँ पर? साठ का गलत वर्तनी का शब्द है आधीन। आधीन यानी कि विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। निम्नलिखित में कौन संचारी भाव नहीं है? नहीं है निर्वेद या अमरस, शंका या भक्ति। तो क्वेश्चन नंबर इकसठ का सही आंसर बताना है। तो इकसठ का सही आंसर है निम्नलिखित में से कौन संचारी भाव नहीं है? संचारी भाव नहीं है तो इकसठ का आपका भक्ति विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। धीरे धीरे का समास है द्वंद्व कर्मधाराय या अव्ययीभाव या द्विगु समास। तो बासठ का सही आंसर आपका यहाँ पर जो सही होगा वह क्या होगा राइट आंसर? तो धीरे धीरे का समास है तो आपका यहाँ पर सही आंसर है क्वेश्चन नंबर बासठ का विकल्प नंबर अव्ययी यानी कि विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। संधि विच्छेद कीजिए तो पुष्पांजलि का यहाँ पर करना है, कौन सा होगा राइट आंसर? तिरसठ में बताइए इसमें सही संधि विच्छेद। तिरसठ में आपके लिए बताना है तो तिरसठ का राइट आंसर होगा पुष्प धन अंजलि आपका राइट आंसर है, तो विकल्प नंबर एक राइट आंसर। विद्याधन आलय शब्द, विद्याधन आलय बराबर विद्यालय शब्द में है। संधि बताना है कौन सी संधि है, तो चौंसठ का सही आंसर सभी के लिए पता होगा दीर्घ संधि है। इसमें कौन सी संधि है? दीर्घ स्वर संधि आपका सही आंसर है। द्विकर्मक वाक्य में कर्मकार्य विभक्ति को किस पद के साथ प्रयुक्त होती है? तो विभक्ति के, के साथ किस पद में प्रयुक्त होती है आपके लिए बताना है। द्विकर्मक वाक्य में कर्मकारी किए विभक्ति को किस पद के साथ प्रयुक्त होती है? तो आपका पैंसठ का सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि गुण कर्म पद के साथ। क्वेश्चन नंबर छियासठ है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द पूछा है तो छियासठ का सही आंसर है कि तत्सम शब्द में आपका हो जाएगा छियासठ का अग्नि, विकल्प नंबर डी राइट आंसर है। आंसू का तत्सम रूप निम्नलिखित में से कौन सा है? तो आपका यहाँ पर जो सड़सठ का सही आंसर होगा आंसू का तत्सम रूप कौन सा है? तो आपका सही आंसर है सड़सठ का विकल्प नंबर सी यानी कि अश्रु आपका जो विकल्प नंबर सी दिया है वह आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका यहाँ पर अड़सठ, जब पानी बरसता है तब मेंढक बोलते हैं। मैं जब पानी बरसता है कौन सा वाक्य है? संज्ञावाचक, क्रिया विशेषण उपवाक्य, विशेषण उपवाक्य या क्रिया और वाक्य। तो आपका यहाँ पर अड़सठ का सही आंसर है। यहाँ, यहाँ पर जो वाक्य है क्रिया विशेषण और वाक्य है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, कौन सा शब्द अही का पर्यायवाची नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, नहीं में आपका यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चन नहीं है, तो उनहत्तर का सही आंसर होगा आपका विकल्प नंबर डी यानी कि सिंधुर आपका सही आंसर है। मुल्ला बजही की रचना है तो कौन सी है, क्वेश्चन नंबर सत्तर का आंसर बताइए। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चार विकल्प दिए गए हैं। तो मुल्ला बजही की रचना जो है वह कौन सी है, तो सत्तर का सही आंसर है कुतुब मुस्तरी आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका इकहत्तर है, सरहपा का संबंध निम्न में से किससे है, सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, रासु काव्य या जैन काव्य। तो इकहत्तर का सही आंसर आपका यहाँ पर होगा सरहपा का जो संबंध है वह किससे, सिद्ध साहित्य से। तो विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन अष्टछाप के कवि नहीं है, सूरदास, नंददास, कुंभनदास या सुंदरदास। तो बहत्तर का सही आंसर है अष्टछाप के कवि नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, तो नहीं में आपका यहाँ पर हो जाएगा सही आंसर बहत्तर का डी यानी कि सुंदरदास। सुंदरदास आपका यहाँ पर सही आंसर है। ओघ शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, तो बताइए ओघ शब्द का पर्यायवाची क्या होगा, तो आपका यहाँ पर तिहत्तर का सही आंसर है ढेर का। तो विकल्प नंबर ए जो है आपका एक राइट आंसर है। निम्नलिखित में से सही कथन क्या है, तो यहाँ पर सही कथन आपके लिए बताना है, बता दीजिए। चार विकल्प दिए गए हैं, क्या होगा राइट आंसर, सही कथन बताइए यहाँ पर। तो आपका यहाँ पर जो सही आंसर है चौहत्तर का विकल्प नंबर एक उल्लाला मात्रिक छंद है, सही कथन है। तो विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। पचहत्तर का सही आंसर बताइए, मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती है, तीन, चार, दो, पाँच। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है यहाँ पर मात्रिक छंदों में मात्रा कितने प्रकार की होती हैं, तो आपका पचहत्तर का राइट आंसर है आपका यहाँ पर दो प्रकार की होती हैं, दो प्रकार की आपका यहाँ पर सही आंसर है। पचहत्तर का भी राइट आंसर होगा। यहाँ पर आपका क्या है, देखिए गद्यांश पर आधारित प्रश्नों की सही उत्तर चुनना है। तो ये आपका गद्यांश दिया जिसको यहाँ पर पढ़ लेते हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने ऐतिहासिक एवं समस्यामूलक एकांकियों की रचना की है। उनकी एकांकियों का मूल स्वर आदर्शवादी है। प्रेम, सेवा, उदारता, त्याग, बलिदान की भावनाओं से ओतप्रोत इन ऐतिहासिक एकांकियों में भारत के अतीत गौरव को प्रस्तुत करते हुए राष्ट्रीयता की भावना जगाने का प्रयास किया गया है। समस्यामूलक एकांकियों में वर्मा जी ने शिक्षित मध्यवर्गीय दंपतियों की अनेक समस्याएं, प्रेम, सेक्स, संदेश, दंभ आदि को कथानक का विषय बनाया है, किंतु उनकी परिणति आदर्श में हुई है, क्योंकि उनके एकांकियों की नायिका अत्यंतता अपने पति के सम्मान की रक्षा करती हुई दिखाई पड़ती है। यथा रेशमी टाई की ललिता और एक्ट्रेस एकांकी की नायिका प्रभात प्रभात कुमारी। अतिशय आदर्शवादिता के कारण वर्मा जी के एकांकी यथार्थ से दूर हो गए जान पड़े हैं, किंतु एकांकी शिल्प की दृष्टि से वे हिंदी के युग प्रवर्तक एकांकीकार माने जा सकते हैं। आरंभ आरंभ कौतूहल आरंभ कौतूहल संकलन त्रय चरम सीमा आदि तत्व उनकी एकांकियों में बड़ी सूक्ष्मता से विद्वान हैं। रंगमंचीयता अभिनेता के गुणों से भी उनकी एकांकी संपन्न है। उसमें सरसता के साथ साथ शिल्प की प्रवणता भी विद्वान है। वस्तुतः एकांकी कला को चरम यौवन पर पहुंचाने का श्रेय डॉक्टर रामकुमार वर्मा को ही दिया जाता है। ये आपका गद्यांश था। अब इससे संबंधित आपके यहाँ पर क्वेश्चन है, उपयुक्त गद्यांश का उचित शीर्षक या उपयुक्त शीर्षक क्या होगा? तो छिहत्तर का राइट आंसर है आपका यहाँ पर छिहत्तर का विकल्प नंबर बी की डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एकांकी, ये जो है इसका उचित शीर्षक है। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर है कि उपयुक्त गद्यांश में प्रयुक्त शैली है। तो यहाँ पर आपकी अस्सी तक क्वेश्चन जो यहाँ पर पूछे गए हैं इसी गद्यांश से पूछे गए हैं। तो देखिए यहाँ पर उपयुक्त गद्यांश में प्रयुक्त शैली कौन सी है, तो ये आपके लिए सतहत्तर में बताना है। तो सी राइट आंसर है, आलोचनात्मक शैली है इसमें। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर क्या पूछा, डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एकांकियों का मूल स्वर क्या है? यथार्थवादी, आदर्शवादी, यथार्थोन्मुखी या यथार्थवादी और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अठहत्तर का सही आंसर है डॉक्टर रामकुमार वर्मा की एकांकियों का मूल स्वर जो है वह है कौन सा? आदर्शवादी। क्वेश्चन नंबर उन्यासी क्या पूछा है, रंगमंचिता एवं अभिनेता की दृष्टि से वर्मा जी की एकांकी क्या है? सफल हैं, असफल हैं, संपादन मांगते हैं या इनमें से कोई नहीं। तो उन्यासी का राइट आंसर आपका यहाँ पर विकल्प नंबर एक राइट आंसर है, सफल हैं, सफल हैं बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर अस्सी है, वर्मा जी के समस्यामूलक एकांकियों में चित्रण किया गया है, किसका चित्रण इसमें किया गया है ये आपके लिए बताना है। यहाँ पर किसका चित्रण किया गया है, तो आपका अस्सी का जो सही आंसर है वह है आपका यहाँ पर अस्सी का विकल्प नंबर एक, शिक्षित मध्यवर्गीय दंपतियों की समस्याओं का। क्वेश्चन नंबर इक्यासी, मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? वर्ण, रूप, समरूप या शब्द। तो इक्यासी का सही आंसर आपके लिए बताना है, मात्रा स्वर को क्या कहते हैं? तो इक्यासी का सही आंसर आपका यहाँ पर समरूप, जिसे ग्रेफीम भी कहते हैं, समरूप आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर है बयासी, वर्ण तालिका के अनुसार ह्रस्व, दीर्घ, उपप्लुत क्या है? ये क्या है ये आपके लिए बताना है। स्वर है, मात्रा है, व्यंजन है, विसर्ग है, चार विकल्प दिए गए हैं। तो बयासी का सही आंसर होगा आपका ये क्या है? स्वर है। तो बयासी का आपका एक राइट आंसर है। चक्रपाणि दर्शनार्थ पद में मान्य समास कौन सा है? कर्मधारय, अव्ययीभाव या तत्पुरुष या बहुव्रीहि। तो क्वेश्चन नंबर तिरासी का सही आंसर होगा इसमें जो समास है, मान्य समास है तिरासी में, वह सी है, यानी कि अव्ययीभाव समास। क्वेश्चन नंबर चौरासी क्या पूछा है? यहाँ पर पूछा है प्रत्यर्पण शब्द में खालिस्तान उपसर्ग लगा है, प्रा प्रति पर। तो ये आपके चार विकल्प हैं। इसमें आपके लिए उपसर्ग बताना है, उपसर्ग कौन सा लगा है प्रत्यर्पण में। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर चौरासी का विकल्प नंबर बी, यानी कि प्रति आपका यहाँ पर राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पचासी, सुशिक्षित में उपसर्ग है तो बताइए पर है, उ है या सु है या सी है। तो क्वेश्चन नंबर पचासी का सही आंसर बताना है, पचासी का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका बिल्कुल सरल क्वेश्चन है, सु आपका यहाँ पर राइट आंसर है। रस निरूपण के प्रथम व्याख्याता थे भरत मुनि थे, भामह थे, दंडी, भट्ट, लोल्लट। तो क्वेश्चन नंबर छियासी का सही आंसर बताना है। तो रस निरूपण के प्रथम व्याख्याता जो थे, छियासी का सही आंसर है भरत मुनि, विकल्प नंबर एक राइट आंसर है। अरण्य चंद्रिका मुहावरे का अर्थ है जंगल की सुंदरी, जंगल में मंगल या निष्प्रयोजन पदार्थ या निरर्थक बनाव श्रृंगार। तो यहाँ पर अरण्य चंद्रिका मुहावरा का जो अर्थ होगा सतासी में, वह होगा निष्प्रयोजन, निष्प्रयोजन पदार्थ, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। इनमें से कौन सा शब्द उच्च का समानार्थी नहीं है? समानार्थी नहीं है, उच्च का समानार्थी नहीं है, टीला, बड़ा, श्रेष्ठ, उठा हुआ। तो कौन सा नहीं है पूछा है, तो नहीं में आपका टीला राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर एक। अमर शब्द का विलोम क्या होगा? क्वेश्चन नंबर नवासी में बताइए, मृतक, मरण, मृत्यु या मर्त्य। अमर शब्द का विलोम बताना है तो नवासी का सही आंसर है आपका मर्त्य, आपका विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका नब्बे, हमें प्रतिदिन सूर्य नमस्कार करना चाहिए, रेखांकन शब्द को पहचानिए, उपसर्ग, सर्वनाम, अवयव या आपका यहाँ पर कारक। तो यहाँ पर आपके लिए क्या है, रेखांकन शब्द को पहचानना है तो नब्बे का राइट आंसर होगा अवयव, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है। तद्भव शब्द कौन सा है यहाँ पर? अंधेरा, रात्रि, प्रकाश, चंद्र। चार विकल्प दिए गए हैं, नाइन्टी वन का राइट, इक्यानवे का सही आंसर बताना है, क्या होगा राइट आंसर? तद्भव शब्द पूछा है तो तद्भव में आपका अंधेरा होगा राइट आंसर, विकल्प नंबर एक। लिखावट में प्रत्यय कौन सा है? अट है, अवट है, वट है, आवट है। तो बिल्कुल सही, यहाँ पर आपका बिल्कुल सरल क्वेश्चन है। लिखावट में प्रत्यय पूछा है तो आपका बानवे का आवट राइट आंसर होगा, लिखावट, तो विकल्प नंबर बी डी राइट आंसर। निम्नलिखित में से भाववाच्य वाक्य का चयन कीजिए। भाववाक्य वाच्य कौन सा है? भाववाच्य वाक्य बताना है तो यहाँ पर तिरानवे का जो सही आंसर है वह क्या है? निम्नलिखित में से भाववाच्य वाक्य का चयन करना है तो उन लोगों से आज खेला नहीं जाता। ये आपका कैसा है भाववाच्य वाक्य, यहाँ पर विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा तिरानवे का। चौरानवेवा क्वेश्चन है, निम्न में पुल्लिंग शब्द कौन सा है? रचना है, पत्र है या प्रार्थना है या आज्ञा है। तो पुल्लिंग शब्द का चयन करना है तो चौरानवे का सही आंसर है। पुल्लिंग शब्द कौन सा है? पत्र होगा राइट आंसर। क्या होगा राइट आंसर? पत्र, यानी कि विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। वचन बदलिए, तो लड़कियां एक वचन में करना है आपके लिए यहाँ पर। तो पंचानवे का सही आंसर बताना है, तो एक वचन में आपका हो जाएगा लड़कियों का एक वचन में लड़की, विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। इनमें से कौन सा शब्द विशेषण नहीं है? भयभीत, भीरू, निर्भीक, भव। तो आपके यहाँ पर सही आंसर है छियानवे का विकल्प नंबर आपका यहाँ पर भव राइट आंसर है, ये आपका शब्द विशेषण नहीं है। क्वेश्चन नंबर संतानवे पूछा है, बच्चा गया इस वाक्य में प्रयुक्त काल पहचानिए, सामान्य भूतकाल, पूर्ण काल, पूर्ण भूतकाल या भविष्यकाल या सामान्य वर्तमान काल। बच्चा गया वाक्य में काल पहचानना है, तो संतानवे का सामान्य भूतकाल आपका विकल्प नंबर एक राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर है आपका अंठानवे, अनेकार्थी शब्द नांग का निम्नलिखित में से एक अर्थ है, रथ है, हाथी, पारा या मोक्ष। तो एक अर्थ बताना है इसका क्या होगा, एक अर्थ है। तो आपका यहाँ पर यहाँ पर अंठानवे का सी राइट आंसर है हाथी, हाथी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर आपका निन्यानवे पूछा है, क्या है अंडे सेना मुहावरे का अर्थ है? अंडे सहना तो मुर्गियों का चूजा के ऊपर बैठना, स्वावलंबी होना, स्वार्थ सिद्ध करना, घर में बेकार बैठना। तो क्वेश्चन नंबर 99 का सही आंसर होगा निन्यानवे का घर में बेकार बैठना, विकल्प नंबर आपका यहाँ पर डी राइट आंसर है। शुद्ध शब्द का चयन करना है, यहाँ पर शुद्ध शब्द कौन सा है वह शब्द बता दीजिए आप। चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं और सौ का सही आंसर है पूजास्पद, आपका विकल्प नंबर सी राइट आंसर है। बिल्कुल सही विकल्प नंबर आपका यहाँ पर क्या है right answer, C right answer है। तो इस प्रकार अपनी यहाँ पर 100 क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो? ये अपना प्रैक्टिस सेट छः था, इसके पहले पांच अपलोड हो गए हैं, प्लेलिस्ट बनी है junior high school practice set इस नाम से प्लेलिस्ट बनी है, तो वहाँ पर आप जाकर देखिए जहाँ पर आपकी प्रैक्टिस सेट करवाई जाती है और वहीं पर आपके हैं बहुत सारे। तो वीडियो को लाइक कर लें सभी लोग, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और इसी तरह की और वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। सभी के लिए जय हिंद।